कई चुनाव हार चुकी हैं और इतनी बड़ी नेता होती तो बीजेपी अभी तक उन पर भरोसा जताती या फिर बीजेपी टिकट देती। और aprna yadav का अपना कोई जनाधार नहीं है, भले ही वो राजनीति में सक्रिय रूप से अपनी भूमिका को निभा रही हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी उन्हें
उत्तर प्रदेश में जिन नौ सीटों पर उपचुनाव होने हैं, उनमें सात सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया और उन्हीं सीट में एक सीट करहल भी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि करहल सीट पर आखिरकार क्यों एक ऐसे शख्स को उतारा गया जिसका बहुत बड़ा रिश्ता मुलायम परिवार से है, लेकिन आखिरकार क्यों इस सीट पर aprna yadav को नहीं उतारा गया। और aprna yadav को लेकर काफी समय से उत्तर प्रदेश में सियासी हलचलें जो हैं वो बढ़ भी रही हैं और ये भी देखा जा रहा है कि आखिरकार क्यों aprna yadav को भारतीय जनता पार्टी मौका नहीं दे रही। मैनपुरी की जिस करहल सीट से सपा मुखिया अखिलेश यादव ने इस्तीफा दिया था, उस सीट पर बीजेपी ने उनके ही जीजा अनुजेश यादव को उतार दिया। अनुजेश को उतारकर बीजेपी ने इस सीट पर मुलायम परिवार के बीच में मुकाबला कर दिया है। अखिलेश ने इस सीट पर अपने भतीजे और मैनपुरी के पूर्व सांसद तेज प्रताप को टिकट दिया। तो तेज प्रताप को टिकट अखिलेश ने दिया है और बीजेपी ने उतार दिया अनुजेश यादव को। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर परिवार की बात है और परिवार के खिलाफ खड़ा करने की बात है तो aprna yadav को क्यों नहीं बेहतर समझ रहे थे अखिलेश या बात करें yogiadityanath, या सीधे तौर पर कहें कि पार्टी से साइडलाइन किया गया है aprna yadav को। उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से जुड़े इन मुद्दों पर आज हम बात कर रहे हैं। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सिराज हमारे साथ। सिराज, बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में आपका। और सिराज, बहुत बड़ी खबर ये निकलकर सामने आई है कि जिस तरीके से हम देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने अनुजेश यादव को उतारा और करहल से जो है तेज प्रताप को टिकट दिया गया, लेकिन बीजेपी में अपर्णा को मौका नहीं मिला है। और क्या ये माना जाए कि जिस तरीके से कहा जा रहा था कि कोई रोल उनका नहीं है या उनका वोट बैंक नहीं है, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में जो है वो बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकती हैं, क्योंकि अपर्णा ने कहा था कि परिवार के खिलाफ नहीं जाएंगे। अगर ऐसा ही था तो बीजेपी ने फिर किसी और को टिकट ना देकर उन्होंने टिकट अनुजेश को ही दिया है।
जी बिल्कुल, ये मुझे लगता है उत्तर प्रदेश के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि देखा जाए तो सूबे में नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं और जिस करहल सीट से माना यह जा रहा था कि aprna yadav पर बीजेपी दाव खेलेगी, दरअसल वहां पर भले ही मुलायम सिंह यादव के परिवार के बीच लड़ाई करवा दिया भारतीय जनता पार्टी ने, लेकिन aprna yadav को कहीं ना कहीं जगह नहीं दिया, aprna yadav पर भरोसा नहीं जताया। तो मुझे लगता है कि इसके पीछे के कई कारण हैं। पहले तो अगर aprna yadav इतनी ही प्रभावी नेता होती तो शायद वो आ, कह सकते हैं उनका टिकट जो है समाजवादी पार्टी से नहीं कटता और जाहिर सी बात है वो आ, कई चुनाव हार चुकी हैं और इतनी बड़ी नेता होती तो बीजेपी अभी तक उन पर भरोसा जताती या फिर बीजेपी टिकट देती। और aprna yadav का अपना कोई जनाधार नहीं है, भले ही वो राजनीति में सक्रिय रूप से अपनी भूमिका को निभा रही हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी उन्हें नज़रअंदाज कर रही है, इसका ये भी कारण हो सकता है। दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि अपर्णा यादव कई मौकों पर यह कह चुकी है कि मैं परिवार के किसी भी सदस्य के खिलाफ कभी भी चुनाव नहीं लड़ूंगी। तो देखिए बीजेपी हमेशा से यही चाहती रही है कि जो मुलायम परिवार है उसको आपस में लड़वाया जाए, जिससे जो यादव वोट बैंक है या फिर जो समाजवादी पार्टी का जहां पे गढ़ है उसमें कहीं ना कहीं सेंधमारी किया जाए और जो सपा के कोर वोटर है उसमें कहीं ना कहीं सेंधमारी किया जाए। तो ये एक अलग पहलू हो सकता है कि अपर्णा यादव को टिकट ना देना के, क्योंकि देखिए परिवार के खिलाफ वो लड़ना नहीं चाहती और भारतीय जनता पार्टी का कह सकते हैं कि वो उन्हें अलग सीट से उतार नहीं सकती क्योंकि उनका अपना कोई जनाधार नहीं है। जो उनकी पहचान है वो मुलायम सिंह यादव के जरिए है, मुलायम सिंह यादव की वो बहू है, इस वजह से जो है उनकी पहचान बनी। उनकी खुद की कोई राजनीति में उतनी बड़ी भूमिका नहीं है जिससे लोग जो है उनको आगे चलकर जो है चुनाव में उनको जीत दिलाएं।
जी सिराज, जिस तरीके से परिवारवाद की बात हो रही है और ये कहा जा रहा है कि अपर्णा की तरफ से कि मैं परिवार के खिलाफ नहीं लड़ूंगी और समाजवादी पार्टी का कोई ना कोई उम्मीदवार तो किसी ना किसी सीट से खड़ा होगा ही, और वो समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की है, वो पार्टी मुलायम सिंह यादव की पार्टी है। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि फिर तो बीजेपी में आना ही नहीं चाहिए था अपर्णा यादव को। और यहाँ पर यह भी देखा जा रहा है कि जिस तरीके से अभी तक तमाम राजनीतिक पार्टियों में देखा गया है कि कोई किसी पार्टी से होता है, कोई किसी, सावित्री जिंदल का जिक्र करते हैं, निर्दलीय वो उतरी हैं, उनके बेटे बीजेपी से। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि इस तरीके की चीज़ें तो होती रहे होती हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं कि अगर आ, आ, समाजवादी पार्टी का कोई उम्मीदवार उतरेगा तो आप उसके खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगे, या अपर्णा यादव खुद इस बात को मानती हैं, जानती हैं कि उनका कोई जनाधार उतना वोट बैंक को लेकर नहीं है।
जी देखिए, मुझे लगता है कि अपर्णा यादव भले ही भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा है, लेकिन आपने उनकी रणनीतियों पर अगर आप गौर करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको आभास होगा कि उन्होंने कभी भी अपने परिवार के खिलाफ जो है तमाम तरह के कह सकते हैं कि शब्दों का प्रयोग नहीं किया, जिसके जरिए कहीं ना कहीं एक माना जाए कि सीधे तौर पर वो हमला बोल रही हैं और जाहिर सी बात है वो परिवार के खिलाफ बोलने से बचती आ रही हैं। और देखिए बीजेपी इस बात को बखूबी समझती है कि अपर्णा यादव ने अपने दरवाजे जो है वो खोल रखे हैं, अपने लिए जो नए विकल्प हैं उसको हमेशा के लिए खोलना चाहती हैं और उसको बने देना रहना चाहती है। इसी वजह से वो परिवार के खिलाफ नहीं बोलती हैं, क्योंकि देखिए भले ही आज अपर्णा यादव बीजेपी में है, लेकिन अगर वो समाजवादी पार्टी के खिलाफ बोलती हैं, अखिलेश यादव या डिंपल यादव के खिलाफ बोलती हैं, तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में अगर वो समाजवादी पार्टी में जाना चाहें या फिर समाजवादी पार्टी से जुड़ना चाहें तो वो उनके लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। तो अपर्णा यादव बहुत ही आ, आ, कह सकते हैं सलीके से सेफ गेम खेलती हुई नजर आ रही हैं।
समाजवादी पार्टी में अगर जाती हैं तो क्या वाकई अपर्णा को पता है कि वहां पर उन्हें कोई ना कोई बड़ी जिम्मेदारी ज़रूर दी जाएगी? हालांकि पहले जब वो समाजवादी पार्टी में थी और हमने देखा था कि सपा में भी उनका उतना बड़ा रोल नज़र नहीं आया था, लेकिन अब जिस तरीके से बात कही जा रही है कि दोबारा अगर समाजवादी पार्टी की तरफ रुख करती है तो कहीं ना कहीं मौका सपा देंगी, तो उसकी क्या गारंटी है कि समाजवादी पार्टी जो है अपर्णा यादव को आगे बढ़ाती नजर आएंगी, जबकि इतिहास गवाह है कि सपर्णा अपर्णा एक बार जब चुनाव हार गई थी तो उसके बाद समाजवादी पार्टी ने रोल कहीं ना कहीं उनका कम कर दिया था।
जी देखिए, किसी भी नेता या किसी भी पार्टी का वजूद उसके प्रति जो समर्थक होते हैं उनके लिए होता है और ज़ाहिर-सी बात है अगर वो अपनी सीट से नहीं जीत पा रही हैं तो इसमें चिंतन मंथन करने की ज़रूरत है। और जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि अपर्णा यादव की पहचान मुलायम सिंह यादव के परिवार से है, मुलायम सिंह यादव के नाम से है और ज़ाहिर-सी बात है उनका अपना कोई जनाधार नहीं है। आपने देखा होगा जब आपने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि अपर्णा यादव का जो कद है वो लगातार समाजवादी पार्टी में घटता हुआ नजर आया, लेकिन आपने इस चीज़ पर गौर किया होगा ज़रूर कि अपर्णा यादव जब हार गई उसके बाद से ही उनके लिए मुश्किलें खड़ी होती हुई नजर आई। आप क्या चाहते हैं कि अपर्णा यादव हार गई तो उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया जाए? देखिए, राजनीति में जो चीज़ें हैं वो बहुत संयम से रखी जाती है और जाहिर सी बात है कि आप अगर चुनाव में जीत हासिल करते हैं तब आपके आपकी कह सकते हैं पक्ष में फैसला आता है, आप आपको बड़ी जिम्मेदारियां दी जाती हैं या फिर मंत्री बनते हैं। लेकिन अभी देखेंगे आप तो ना तो समाजवादी पार्टी अभी सत्ता में है, लेकिन और ना ही अपर्णा यादव ने कोई बड़ी जीत हासिल की थी जिससे उनको एक बड़ी जिम्मेदारी दी जाए या फिर पार्टी के मुख्य भूमिका में उनको शामिल किया जाए। भले ही वो परिवार का हिस्सा है, लेकिन मुझे लगता है कि जनता आपके ऊपर कितना भरोसा कर रही है ये मुझे लगता है राजनीति में काफ़ी ज़्यादा अहम होता है।
जी, और वाकई देखिए करहल सीट की अगर बात करूं तो मैनपुरी की करहल सीट के नतीजे देखना बहुत ज़्यादा दिलचस्प इसलिए हो जाएगा क्योंकि yogiadityanath ने यादव परिवार के खिलाफ ही यादव को खड़ा कर दिया। और इसके अलावा अयोध्या की मिल्कीपुर सीट, जहां पर अगर बात करें तो फिलहाल चुनाव की तारीख का ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन इस सीट पर बीजेपी किसको उतारती है। और सबसे बड़ी बात ये भी रहेगी कि फूलपुर जैसी सीट, कटहरी जैसी सीट, इनके क्या नतीजे आएंगे और उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से ही पता लग जाएगा कि आखिरकार विधानसभा चुनाव में जीत किस पार्टी की होगी। फिलहाल आज के इस प्रोग्राम में इतना ही। मुझे मेरे सहयोगी को इजाजत दीजिए। नमस्कार।